Coast guard का एग्ज़ाम जो सितंबर में है उसके लिए परीक्षा app पे फिर से नई और लेटेस्ट टेस्ट सीरीज आपके लिए लॉन्च कर दी गई सितंबर स्पेशल। सो परीक्षा app अगर आपने आप नए कैंडिडेट हो, परीक्षा app Download नहीं करी है तो डिस्क्रिप्शन पे आपको लिंक मिल जाएगी, Download करो। नंबर डाल के रजिस्टर करना, डिफरेंस सेक्शन सेलेक्ट करना। टेस्ट वाले सेक्शन पे आपको Coastguard GD और DB के लिए सितंबर स्पेशल टेस्ट सीरीज मिल जाएंगी, इनको जाके Purchase करो। जब आप Purchase करोगे, पेमेंट करोगे तो वहाँ पे कोड का ऑप्शन आएगा INDIANV50, ये कोड डाल देना, आपको सीधा पचास परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। सो परीक्षा app हर बार आप एग्जाम के लिए आपकी अपडेटेड नई टेस्ट सीरीज लाता है, सो जाके इनको Purchase करो। So hello everyone, this is Ankit, welcome back to my channel. इस वीडियो में आपको इंडियन Coastguard का जो नेक्स्ट बैच है 2022 का पहला बैच है, जिसका एग्ज़ाम होना है सितंबर में, जिसके फॉर्म जुलाई में भरे गए, उसके बारे में मैं आपको कुछ चीज़ें बताने वाला हूँ। जैसे एडमिट कार्ड कब आएगा, एग्ज़ाम कब होगा। एक्सपेक्टेड डेट्स नहीं बताऊंगा आपको, मैं एग्जैक्ट डेट्स बताऊंगा कि इस डेट को आपका एडमिट कार्ड आएगा, और ये भी बताऊंगा कि इन डेट्स के बीच में आपका जो एग्ज़ाम है वो कंडक्ट करा लिया जाएगा। मैं हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ तभी ये वीडियो बना रहा हूँ, वरना वीडियो मैं नहीं बनाता जब तक कोई ऑफिशियल अपडेट नहीं आ जाती। सो, उससे पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि पहले जो Coastguard का एग्ज़ाम होता था वो ऑफलाइन होता था, पचासी नब्बे परसेंट वालों ही फॉर्म भरते थे और उन्हीं का एडमिट कार्ड आ पाता था। अब यहाँ पे जो एग्ज़ाम है वो ऑनलाइन होता है। 2021 का जो दूसरा बैच है तब से इन्होंने ऑनलाइन, मतलब पिछला जो एग्ज़ाम हुआ तभी से इन्होंने जो इसका एग्ज़ाम है ऑनलाइन लेना स्टार्ट किया है और सारी चीज़ें अच्छे से हुई हैं पिछली बार। अब 2022 का पहला बैच आता है जिसके फॉर्म 2 जुलाई से भरे गए हैं और 16 जुलाई लास्ट डेट थी। सो इसके बारे में इस वीडियो में सारी जानकारी हम लेंगे। उससे पहले एक इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड करता हूँ कि इंडियन Coastguard में डॉक्यूमेंटेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। सारे डॉक्यूमेंट्स आपके सही होने चाहिए। जिस स्टेज में उन्होंने जिस तरीके से बोला है वो डॉक्यूमेंट आपको उसी फॉर्मेट में उसी तरीके से ले जाना है। पिछली बार क्या हुआ, अगर आप नए कैंडिडेट हो तो जान लो, अगर आप पुराने कैंडिडेट हो तो हो सकता है आपके साथ ये चीज़ हुई हो। हुआ ये कि यहाँ पे क्लियर मेंशन है कि जो स्टेज वन का एडमिट कार्ड है आपको कलर्ड प्रिंट आउट में ले जाना है, राइट। लेकिन हुआ क्या कि आप लोगों ने क्या किया कि इसका जस्ट आपने फ़ोटोकॉपी निकलवा लिया black and white page, black and white colour में, और आपको एग्ज़ाम देने का मौका नहीं मिला, आपको वहीं बाहर कर दिया गया उसी समय। तो ये सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है। हर स्टेज में डॉक्यूमेंट हर स्टेज में चेक होगा। स्टेज सेकेंड के लिए डॉक्यूमेंट क्या चाहिए यहाँ दिए हुए, स्टेज थर्ड में क्या डॉक्यूमेंट चाहिए यहाँ पे दिए हुए। सो डॉक्यूमेंट आपके कहीं भी किसी भी स्टेज में अगर गलत पाए जाते हैं, गड़बड़ पाए जाते हैं, आप उसी समय बाहर कर दिए जाओगे। चलो मैं आपको बताता हूँ आपका एडमिट कार्ड कब आएगा और एग्ज़ाम कब होगा। पिछला जो एग्ज़ाम है वो ऑनलाइन हुआ है और यहाँ पे जो चीज़ें मेंशन करी गई थी वो ये करी गई थी, नाविक GD/DB Yantrik का जो स्टेज फर्स्ट का एग्ज़ाम है उन्होंने बोला कि मिड और एंड मार्च में होगा।
सो, यहाँ पे जो डेट्स थी वो थी आपकी 20, 21 और 22। 20, 21, 22 तारीख को आपका जो एग्ज़ाम है कंडक्ट कराया गया। और यहाँ पे क्लियर मेंशन है कि before ten days, at least ten days पहले आपका जो एडमिट कार्ड है आपको मिल जाएगा। सो, जो एडमिट कार्ड आया था वो आया था आपका आठ तारीख को। इस एडमिट कार्ड में इस एडमिट कार्ड में सिर्फ आप ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके ये देख सकते थे कि आपका एग्ज़ाम डेट क्या है और आपकी जो एग्ज़ाम सिटी है वो क्या है। दो चीज़ें। एग्ज़ाम सेंटर आपको नहीं बताया गया था। एग्ज़ाम डेट से ठीक दो से तीन दिन पहले, यहाँ पे मेंशन किया गया, ठीक दो से तीन दिन पहले आपको आपका एग्ज़ामिनेशन जो सेंटर है वो आपको बताया जाएगा। सो यही चीज़ें पिछली बार हुई है, आठ तारीख को आ गया था और इसके बाद यहाँ पे आपकी जो बीस, इक्कीस, बाईस एग्ज़ाम डेट थी उससे दो से तीन दिन पहले जो एग्ज़ाम सेंटर है वो पता चल गया था। मैं पूरा श्योर हूँ, हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ कि चीज़ें इस बार भी वैसे ही होंगी। एग्जैक्ट डेट की अगर बात करूँ तो यहाँ पे लिखा है मिड और सितंबर, मिड और एंड सितंबर में आपका जो एग्ज़ाम है स्टेज वन का कंडक्ट कराया जाएगा। डेट्स क्या रहने वाली हैं, मुझे जो लगता है जो पिछली बार हुआ वही होगा, बीस, इक्कीस, बाईस, यही आपकी डेट्स रहने वाली हैं। ये थोड़ा सा रिस्की है बताना, लेकिन अगर मैं विदाउट रिस्क बात करूं तो अठारह से तेईस के बीच में आपका एग्ज़ाम हर हाल में कंडक्ट करा लिया जाएगा। अब बात आती है एडमिट कार्ड की, तो क्लियर यहाँ पे मेंशन किया गया है कि before at least ten days before आपको जो एडमिट कार्ड है प्रोवाइड कर दिया जाएगा। सो टेन डेज़ मतलब दस तारीख को आपका एडमिट कार्ड हर हाल में आ जाएगा, जिसमें आपको एग्ज़ाम डेट और सिटी पता चलेगी। एग्ज़ाम सेंटर क्या है वो आपको नहीं पता चलेगा, एग्ज़ाम सिटी और डेट पता चल जाएगी किस डेट को आपका एग्ज़ाम है। अगर विदाउट रिस्क बात करूँ तो आठ से ग्यारह, इन तीन दिनों के बीच में हर हाल में आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा। इसके अलावा जो भी आपकी एग्ज़ाम डेट्स रहेंगी, अगर बीस है तो उससे दो दिन पहले, तीन दिन पहले, सत्रह, अठारह और उन्नीस को जो आपका एडमिट कार्ड है जिसमें आपका एग्ज़ाम सेंटर भी दिखेगा वो आपको मिल जाएगा। नोट लिखा हुआ नीचे यहाँ पे साफ साफ लिखा है कि आईसीजी आपको हर स्टेज पे, स्टेज फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड पे आपको ई एडमिट कार्ड के लिए अनाउंस करता रहेगा। आपको प्रॉपरली जो आईसीजी की वेबसाइट है वो आपको चेक करनी होगी। इसके बाद ये भी बताया गया कि जो आपका पहला एडमिट कार्ड आएगा वो आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके चेक करना है। वहाँ पे जस्ट आपको एग्जाम सिटी और एग्जाम डेट दिख, दे, देखने को मिलेगा। आप एडमिट कार्ड Download नहीं कर पाओगे, उसका आपको कोई भी मेल नहीं आएगा, कोई भी मेल आपको सेंड नहीं करा जाएगा। इसके बाद जो आपका फाइनल आपका जो एडमिट कार्ड जो कि आपका दो से तीन दिन पहले आएगा एग्ज़ाम डेट से, उसका आपको मेल भी आ जाएगा दो से तीन दिन पहले। जैसे ऑफिशियल वेबसाइट पे अपडेट होगा आपको ईमेल भी आ जाएगा और वहाँ से भी आप Download कर पाओगे।
अगर आप ऑफिशियल वेबसाइट चेक नहीं करते हो किसी भी स्टेज के टाइम पे और लेट हो जाते हो और आप अगर एडमिट कार्ड्स नहीं Download कर पाते हो, रिपोर्ट नहीं कर पाते हो टाइम पे, तो इसके लिए आईसीजी जो है वो रिस्पॉन्सिबल नहीं होगा। आपका जो कैंडिडेचर है वो वहीं पे आपका कैंसिल हो जाएगा। सो यही थी छः से सात मिनट की वीडियो जिसमें मैंने आपको बहुत क्लियर भाषा में समझा दिया कि जो आपका एग्ज़ाम डेट है वो बीस, इक्कीस, बाईस ही रहने वाली है। विदाउट रिस्क अगर बात करूँ तो अठारह से तेईस के बीच में आपका एग्ज़ाम हो जाएगा। एडमिट कार्ड आपका आठ से ग्यारह के बीच में आ जाएगा। मतलब अभी भी आपके पास एक महीने कुछ दिन का समय है, अगर आप अच्छे से लग जाते हो, तैयारी करते हो तो काम हो जाएगा। एक चीज़ मैं आपको बताता हूँ, आपके पास कोई भी बुक हो, आप ये मत पूछा करो कि कौन सी बुक जो है वो बेस्ट है। जो भी आपके पास बुक है उसको आप पढ़िए, अच्छे से पढ़िए। जो भी टॉपिक आपको समझ नहीं आता उस टॉपिक को आप यूट्यूब पे सर्च करिए, पचासों वीडियोज़ मिल जाएंगी, पचासों टीचर आपको बताएंगे। जो भी टीचर आपको अच्छा लगता है उससे आप समझ लो। इस तरीके से आप प्रॉपर स्ट्रेटजी बना के चलेंगे, तैयारी करेंगे तो आप बेहतर एग्जाम में कर पाओगे, क्योंकि वैकेंसी कम है, कंपटीशन ज़्यादा है। साढ़े तीन हाँ साढ़े तीन लाख से भी ज़्यादा फॉर्म भरे गए हैं। सो सिंपल सी बात है, हर चीज़ आपको ध्यान से देखनी होगी, हर स्टेज पे आपको सावधान रहना होगा। होप ये वीडियो आपको समझ आई होगी, चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। इसके अलावा अभी आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है कि आपकी एग्ज़ाम डेट क्या रहने वाली, यही रहने वाली है। बाकी ये वीडियो आपको कैसी लगी, कुछ क्वेश्चंस हैं तो आप कमेंट बॉक्स में छोड़ सकते हो, जो भी क्वेश्चंस हैं मैं उनके जवाब ज़रूर दूंगा। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye guys.